नमस्कार साथियों, आप सभी लोग अगर मध्यप्रदेश के किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें आप देखिए MPPSC हो गया, MPSI हो गया, एमपी पुलिस कांस्टेबल हो गया, Patwari, जेल प्रहरी, और आप देखते हैं कि शिक्षक भर्ती होती रहती है, वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन की, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं मध्यप्रदेश में। और उनमें आपने देखा होगा कि मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस अच्छी खासी संख्या में पूछे जाते हैं और इसमें मुझे लगता है कि दोहरा भी नहीं होनी चाहिए आपको। और आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के उनका मूल्यांकन कीजिए, तो मुझे लगता है कि आप लोग और बेहतर स्कोर कर पाएंगे। तो मध्यप्रदेश के बारे में एक सामान्य जानकारी आज आप लोगों को दे देता हूं और मुझे लगता है कि इससे आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस जरूर पूछे जा पूछा जाएगा आज की इस क्लास से। पहले एक बार आप लोग मध्यप्रदेश को देख लीजिए हमारे प्यारे भारत के map में। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, लद्दाख ऊपर से लेकर आप देखिए तमिलनाडु और गुजरात से लेकर आपका अरुणाचल प्रदेश, ये सभी आप राज्यों को। और जब भी किसी राज्य के बारे में आप लोग पढ़ते हैं तो उसके आसपास कौन-कौन से राज्य हैं वो भी देख लिया करिएगा। देखिए हमारा प्यारा क्या है भारत, तो इसमें आप देखेंगे मध्यप्रदेश है। मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल है। इसकी सीमा महाराष्ट्र से लगती है, छत्तीसगढ़ से लगती है, उत्तर प्रदेश से लगती है, राजस्थान से लगती है और गुजरात से लगती है। और पड़ोसियों के बारे में थोड़ा जान लीजिए। देखिए पाकिस्तान है, पाकिस्तान से हमारे गुजरात की सीमा लगती है, राजस्थान की, पंजाब की, जम्मू कश्मीर की और लद्दाख की। ये क्वेश्चंस भी पूछ लेता है। पांच राज्यों की सीमा लगती है पाकिस्तान से। अफगानिस्तान से एक राज्य की सीमा लगती है, वो लद्दाख। और चाइना की बात करें तो आप देखें लद्दाख है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, सिक्किम है, अरुणाचल प्रदेश, पांच राज्यों की सीमा आपकी चाइना से लगती है। और नेपाल से देखें तो आप देखेंगे उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम और आप देखेंगे पश्चिम बंगाल, पांच राज्यों से इसकी सीमा लगती है। वहीं बांग्लादेश से देखें तो आप देखेंगे आपका पश्चिम बंगाल हो गया, असम हो गया, मेघालय, त्रिपुरा और आप देखेंगे मिजोरम, पांच राज्यों से सीमा इसकी भी लगती है। और वहीं अगर आप भूटान की देखें तो आप देखें सिक्किम हो गया, ये पश्चिम बंगाल हो गया और असम हो गया और अरुणाचल प्रदेश हो गया। और म्यांमार की बात करें तो आप देखें मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और आपका अरुणाचल प्रदेश, चार राज्यों की सीमा इससे भी लगती है। ये श्रीलंका है आपका पड़ोसी, पाक जलडमरू के द्वारा अलग होता है। बंगाल की खाड़ी हो गई, ये अरब सागर हो गया, अंडमान निकोबार द्वीप हो गया, लक्षद्वीप हो गया, तो ये सब भी याद रखिएगा। खैर हम लोग मध्यप्रदेश पर लौट के आते हैं और आप सभी जानते हैं कि मध्यप्रदेश के गठन की बात होती तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में मध्यप्रदेश को राज्य बनाया गया था। इसकी राजधानी भोपाल है। और यहाँ अगर हम लोग जनसंख्या की बात करें दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के हिसाब से, क्योंकि अभी दो हज़ार इक्कीस में आप सभी जानते हैं कोरोना महामारी के कारण हो नहीं पाई है, तो सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ नौ यहाँ की कुल टोटल जनसंख्या है। क्षेत्रफल की बात करें तो तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है आपका मध्य प्रदेश। और क्षेत्रफल की दृष्टि से हम लोग दूसरे नंबर पर हैं, मध्य प्रदेश दूसरे नंबर पर है और राजस्थान पहले नंबर पर है। जब तक आप देखेंगे छत्तीसगढ़ हुआ करता था मध्य प्रदेश का हिस्सा, तब तक आपको मालूम होगा कि मध्य प्रदेश क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य था, उसके बाद राजस्थान का नंबर आता था, लेकिन अब आपका दूसरे नंबर पर है। जनसंख्या घनत्व की बात करें तो दो सौ छत्तीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, औसत निकाला जाता है। कहीं आप देखते हैं हो सकता है ज़्यादा हो, कहीं कम हो, तो दो सौ छत्तीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। कुल जिले यहाँ बावन हैं और अंतिम और नया जिला आपका निवाड़ी है, और जो आपका टीकमगढ़ से अलग करके बनाया गया। ओरछा, पृथ्वीपुर और निवाड़ी ये सभी आपके किस में आते हैं अब? निवाड़ी में। राज्य के नाम भी हृदय प्रदेश कहते हैं, सोया प्रदेश कहते हैं, टाइगर प्रदेश कहते हैं, तेंदुआ राज भी कहते हैं और नदियों का मायका भी कहते हैं। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। और मध्य प्रदेश जो नाम है ना, ये मध्य प्रदेश नाम किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। उच्च न्यायालय आप सभी जानते हैं कि जबलपुर इसकी मुख्य पीठ है, उसकी खंडपीठ आपको इंदौर और ग्वालियर में देखने को मिल जाएगी। एक बार आप लोग इनको देख लीजिए, इनसे क्वेश्चंस पूछा जाएगा। देखिए उत्तर प्रदेश आपका, राजस्थान, छत्तीसगढ़, गुजरात और आप देखेंगे नीचे महाराष्ट्र। इन सभी राज्यों के बारे में जरूर आप लोगों को पढ़ लेना चाहिए। क्या पढ़ लेना चाहिए? राज्यों के बारे में जरूर आपको पढ़ना चाहिए। ऊपर आप देखिए मुरैना, नीचे आप देखें बुरहानपुर, यहाँ सिंगरौली, यहाँ अलीराजपुर, ठीक है। तो इन सभी राज्यों की आप लोग जरूर याद रखिएगा, किस राज्य की सीमा किस राज्य से लगती है, किस जिले की सीमा किस राज्य से लगती है, ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाता है इस तरह का। गुजरात से आप देख रहे हैं झाबुआ हो और आपका अलीराजपुर की सीमा लग रही है। तो ये सब आप लोग एक बार मुझे लगता है किसी भी मैप की बात करिए, भारत के मैप की या आप देखिए दुनिया के किसी भी मैप की, उसके बारे में पढ़ रहे हैं तो बड़े गहन अध्ययन किया करिएगा उसका, ठीक है। चलिए यहाँ बता देता है आपको कि आपको प्रॉब्लम ना हो। देखिए सबसे पहले हम लोग उत्तर प्रदेश चलते हैं। मुरैना, भिंड, दतिया और आप देखेंगे शिवपुरी, और उसके बाद अशोकनगर आ जाइए, उसके बाद आप लोग सागर पहुंचिए, उसके बाद टीकमगढ़ पहुंच जाइए, निवाड़ी पहुंच जाइए, उसके बाद छतरपुर चलिए, उसके बाद पन्ना चलिए, सतना चलिए, रीवा चलिए और सिंगरौली चलिए। ये सभी राज्य आपके किससे लग रहे हैं? मध्य प्रदेश से लग रहे हैं, उत्तर प्रदेश से इनकी सीमा। छत्तीसगढ़ आ जाइए, सिंगरौली आपका है ही, सीधी आपका है ही, शहडोल हो गया, अनूपपुर हो गया, डिंडोरी हो गया, मंडला हो गया और आप देखेंगे बालाघाट हो गया। यहाँ आप लोग महाराष्ट्र आ जाइए तो बालाघाट हो गया, सिवनी हो गया, छिंदवाड़ा हो गया, बैतूल हो गया और यहाँ आप देखेंगे बुरहानपुर हो गया, खंडवा हो गया आपका, बैतूल आपका हो गया, खंडवा, बुरहानपुर, खरगोन हो गया, बड़वानी हो गया और अलीराजपुर हो गया। गुजरात से चलेंगे तो अलीराजपुर और झाबुआ हो गया। और आप देखेंगे फिर चलते हैं राजस्थान तो झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, ये आप देखेंगे आर आगर मालवा, राजगढ़, गुना और आप देखेंगे शिवपुरी और शिवपुर, मुरैना, इन सभी की राज्य की सीमा कहाँ लगती है? राजस्थान। भोपाल यहाँ आपको बीच में देखने को मिल जाएगा। उज्जैन है, ये इंदौर है, तो समझ रहे हैं, ये जबलपुर है, ये मेन मेन शहर हो गए आपके। आप कहाँ से हैं इसमें आप लोगों को नीचे बताना है, बताना चाहिए मुझे लगता है। अगर मध्य प्रदेश के राजकीय पशु की बात करें तो बारह सिंघा है। क्या है? बारह सिंघा है। ये आप लोगों की स्क्रीन पर दिखाई भी दे रहा होगा, बारह सिंघा दिखाई दे रहा है, ये है बारह सिंघा। ठीक। वहीं अगर हम लोग राजकीय पुष्प की पुष्प की बात करें तो ये सफ़ेद लिली है। क्या है? सफ़ेद लिली है। तो ये भी आप, और सफ़ेद लिली आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रही होगी। ये बारह सिंघा हो गया और ये आपकी सफ़ेद लिली हो गई। राजकीय पक्षी दूधराज, जिसे आप लोग साहेब बुलबुल के नाम से जानते हैं, ये आपकी स्क्रीन के सामने है। राजकीय नृत्य ये राई है और आप देखें बुंदेलखंड बघेलखंड में रहते हैं तो आप लोगों को मालूम भी होगा। राजकीय वृक्ष बरगद है। राजकीय खेल मलखम्ब है, ये आपको दिख रहा होगा। बरगद आप लोग देखते हैं, हिंदू धर्म में काफ़ी इसे पूजा जाता है। मलखम्ब भी, भी आप लोग देख रहे होंगे। अब देखिए, जैसा कि आप सभी को बता चुका हूँ, मध्य प्रदेश इसका नाम है। एक नवंबर सन 1956 में इसे राज्य बनाया गया। एक नवंबर सन 2000 में जो वर्तमान स्वरूप है ये आता है। क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ है। राजधानी भोपाल है। कुल जिले बावन हैं। संभागों की संख्या दस है। विकासखंड आपके देखेंगे आप लोग तीन सौ तेरह हैं। तहसीलें दो देखिए बढ़ती रहती हैं, तो मुझे लगता है जिस समय आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस समय आप लोग देख के जाया करिएगा। जनवरी 2019 के हिसाब से 424 हैं। प्रदेश की सबसे बड़ी तहसील इंदौर है क्षेत्रफल में, और प्रदेश की सबसे छोटी तहसील क्षेत्रगढ़ में क्षेत्रफल में अजयगढ़ पन्ना में है। और नगर शहर आप देखेंगे चार सौ छिहत्तर, नगर निगम सोलह हैं, नगर पालिका अंठानवे हैं, नगर परिषद दो सौ चौरानवे हैं, नगर पालिका ये आप देखें अंठानवे, शासकीय डायरी 2021 के अनुसार निन्यानवे हो गई हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिए, ये बढ़ते रहते हैं, इस पर ज़्यादा मुझे लगता है कि ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। जिस समय आप लोग पेपर देने जा रहे हैं उस समय जरूर देख के जाएगी। कुल ग्राम चौवन हज़ार नौ सौ तीन है, जिला पंचायतें इक्यावन, और आपका जो नया जिला बना है निवाड़ी, अगर वो जुड़ जाती है तो बावन हो जाएंगी, वहाँ हो जाती है तो। ग्राम पंचायतें दो हज़ार उन्नीस बीस के हिसाब से बाईस हज़ार आठ सौ बारह हैं। आदि आदिवासी विकासखंड नवासी हैं। राजकीय चिन्ह की बात करें तो चौबीस स्तूप आकृति के अंदर एक व्रत है और जिसमें गेहूं और धान की बालियां हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा।
राजकीय न, राजकीय नदी नर्मदा है, कौन सी? नर्मदा है। राजकीय नाट्य माच है। राजकीय गान मेरा मध्यप्रदेश है, जिसके रचयिता है महेश श्रीवास्तव साहब। राजकीय मछली महासीर है, 2013 में घोषित की गई थी। राजकीय फसल सोयाबीन है। राजकीय भाषा हिंदी है। राजकीय विधायिका एक सदनीय है। आप सभी जानते हैं कि विधानसभा यहाँ देखने को मिलेगी और विधानसभा में 230 सीटें देखने को मिलेंगी। कितनी? 230। पहले आप लोग देखते होंगे कि एक एंग्लो इंडियन भी हुआ करता था और टोटल 231 सदस्य हुआ करते थे विधानसभा में मध्यप्रदेश में। लेकिन आप सभी जानते हैं कि जब एंग्लो इंडियन का प्रतिनिधित्व ही नहीं मिल रहा है और जब इनकी संख्या ही ना के बराबर है तो इन्हें किस लिए दिया जाए, तो ये प्रावधान भी अब खत्म कर दिया गया है और जो नए आंकड़े हैं उसके हिसाब से 230 है। और विधानसभा में देखिए ये जनसंख्या जरूर आप लोगों को याद रखनी होगी क्योंकि इनसे क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं कि आपका विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? 35 है। यानी कि कहने का मतलब है कि जो अनुसूचित जाति एससी के लोग हैं उनके लिए कितनी विधानसभा सीटें आरक्षित हैं? 35। और विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या कितनी है? क्योंकि आप सभी जानते हैं कि मध्यप्रदेश में अनुसूचित जनजाति एसटी की जनसंख्या काफी है, तो आप सभी जानते हैं कि सैंतालीस है, 47। और लोकसभा में सदस्यों की संख्या 29 है टोटल, जिसमें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटें 4 हैं और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीटें 6 हैं। और राज्यसभा में सीटें हैं 11। कितनी? 11। अब जो आपकी टोटल जनसंख्या है सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ, इनमें से पुरुष कितने हैं? तो तीन करोड़ छिहत्तर लाख बारह हजार तीन सौ छः। और महिलाओं की संख्या कितनी है? तो तीन करोड़ पचास लाख चौदह हजार पाँच सौ तीन। यानी कि आप देखें महिलाएं कम हैं पुरुषों की तुलना में, और इसीलिए देखते हैं लिंगानुपात नीचे ही रहता है। और ग्रामीण जनसंख्या की बात करें, यानी कि आपकी जो टोटल सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हजार आठ सौ नौ है, इसमें से गांव में कितने लोग निवास करते हैं, ग्रामीण जनसंख्या कितनी है? तो आप सभी जानते हैं कि अधिकतर लोग गांव की तरफ ही निवास करते हैं। पाँच करोड़ पच्चीस लाख संतावन हजार चार सौ चार हैं लोग हैं। और ग्रामीण पुरुषों में देखें तो दो करोड़ इकहत्तर लाख उनचास हजार तीन सौ अठासी हैं। ग्रामीण महिलाएं दो करोड़ चौवन लाख आठ हजार सोलह हैं। और शहरी जनसंख्या की बात करें तो दो करोड़ उनहत्तर हजार चार सौ पाँच हैं। इसमें से शहरी पुरुष एक करोड़ चार लाख बासठ बासठ हजार नौ सौ नौ सौ आपकी अठारह हैं। शहरी महिलाओं की बात करें तो छियानवे लाख छः हजार चार सौ सतासी हैं महिलाएं। क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का कौन सा नंबर है देश में? दूसरा है, पहले पर राजस्थान है। सर्वाधिक कुपोषित जिला कौन सा है? श्योपुर है। सबसे कम कुपोषित जिला भोपाल है, क्योंकि आप देखें शहर है इसलिए थोड़ी जागरूकता रहती है।
मध्यप्रदेश की, मध्यप्रदेश राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना है? ये आप देखें 236 वर्ग किलोमीटर, यानी कि कहने का मतलब है कि 236 लोग रहते हैं वर्ग किलोमीटर में। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? भोपाल है। इसका कितना है? पाँच सौ आठ सौ पचपन व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं राजधानी है इसलिए घना लोग ज़्यादा यहाँ बसते हैं, तो 855 है। सबसे विरल घनत्व वाला यानी सबसे कम घनत्व वाला जिला ये डिंडोरी है, चौरानवे व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं। जब देखिए मध्यप्रदेश का निकलते हैं तो औसत है, सब समझ रहे हैं आप लोग। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग जबलपुर है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा संभाग नर्मदापुरम है, जिसे आप लोग होशंगाबाद के नाम से भी जानते थे। सर्वाधिक सघन आबादी वाला संभाग इंदौर है। क्या है? इंदौर है। और आप देखेंगे सबसे विरल आबादी वाला संभाग, सबसे कम आबादी वाला शहडोल है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला आपका छिंदवाड़ा है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला निवाड़ी है। क्या है? निवाड़ी है। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। और आप देखेंगे कि जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला इंदौर है। क्या है? इंदौर है। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला, देखिए अगर 2011 की जनगणना के हिसाब से पूछ रहा है तो ठीक है, लेकिन आप देखिए कि अगर नई जनगणना के हिसाब से अगर उसमें इंदौर दि, क्या दिया गया, निवाड़ी दिया गया, तो निवाड़ी जनसंख्या के हिसाब से भी छोटा ही जिला है और क्षेत्रफल में भी छोटा ही जिला है। ठीक है। सर्वाधिक लिंगानुपात, लिंगानुपात कहने का मतलब है कि 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाएं, तो बालाघाट सबसे अच्छी स्थिति में है। 1000 पुरुषों पर आप देखेंगे 1021 महिलाएं हैं। सबसे कम लिंगानुपात भिंड का है, 1000 पुरुषों पर यहाँ आठ सौ सैंतीस महिलाएं हैं। मध्यप्रदेश में साक्षरता दर ये उनहत्तर दशमलव तीन प्रतिशत लोग साक्षर हैं। और आप देखिए जो साक्षरता की हमारे देश में परिभाषा है ना, बहुत निचले स्तर की है। तो जो पढ़ लिख लेता है, आप देखिए सिग्नेचर कर लेता है, वो पढ़ा लिखा है। अब आप देखिए आजकल इतना तो सबको ही कर लेता है, उसमें भी आप देखिए उनहत्तर दशमलव तीन परसेंट है। पुरुष साक्षरता देखेंगे अठहत्तर दशमलव सात परसेंट है, महिला साक्षरता उनसठ दशमलव दो प्रतिशत है। यहाँ से आप लोगों को पुरुषों और महिलाओं में भेदभाव शुरू दिख रहा होगा। सर्वाधिक साक्षर संभाग जबलपुर है, सबसे कम साक्षर संभाग इंदौर है। सर्वाधिक साक्षर वाला जिला आपका देखेंगे जबलपुर है इक्यासी दशमलव जीरो एक परसेंट। सबसे कम साक्षर वाला जिला अलीराजपुर है छत्तीस दशमलव एक परसेंट, पिछड़ा हुआ है अलीराजपुर। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला इंदौर है। सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला भोपाल है। क्या है? भोपाल है। और ये क्वेश्चन से जरूर पूछा जाएगा। मध्यप्रदेश की प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति भील है, सबसे बड़ी जनजाति भील है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
प्रदेश की भौगोलिक एवं अन्य विशेषताएं भी देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चन आता है आपकी परीक्षाओं में, आता होगा, आप सभी जानते भी होंगे कि नहीं जानते हैं। तो उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति की अगर हम लोग बात करें तो 21 डिग्री 6 मिनट से 26 डिग्री 30 मिनट उत्तरी अक्षांश और 74 डिग्री 9 मिनट से 82 डिग्री 48 मिनट पूर्वी देशांतर में आपका मध्यप्रदेश फैला हुआ है। इक्कीस छः से लेकर छब्बीस तीस और चौहत्तर नौ से लेकर बयासी अड़तालीस, और आप लोगों को उत्तरी अक्षांश पूर्वी देशांतर याद रखना है। उत्तर से दक्षिण की लंबाई की बात करें तो 605 किलोमीटर है और पूर्व से पश्चिम की चौड़ाई की बात करें तो 870 किलोमीटर में फैला हुआ है। 605 870। राज्य की सीमा से लगे राज्य देखें तो पांच राज्य हैं। उत्तर में उत्तर उत्तर प्रदेश, उत्तर पूर्व में महाराष्ट्र, दक्षिण पश्चिम में छत्तीसगढ़, दक्षिण पूर्व में राजस्थान, उत्तर पश्चिम में गुजरात आपका पश्चिम में, तो गुजरात से भी आपकी सीमा लगती है। राज्य की अधिकतम सीमा से मिलने वाला राज्य आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश है। क्या है? उत्तर प्रदेश है। राज्य की न्यूनतम सीमा से मिलने वाला राज्य गुजरात है। राज्य के मध्य से गुजरने वाली रेखा कर्क रेखा है। ये मध्यप्रदेश के चौदह जिलों से होकर जाती है। कितने? चौदह जिलों से। ये भी आप लोग याद रखिएगा, इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्या पूछे जाते हैं? क्वेश्चंस। कर्क रेखा मध्यप्रदेश के चौदह जिलों से होकर जाती है। इसमें आप लोग एक बार map में देख लीजिए कौन कौन से जिले हैं। आप लोग यहाँ से शुरू करिए, गुजरात की तरफ से शुरू करिए आप लोग। तो आप देखेंगे सबसे पहले आप लोग कहाँ जाएंगे, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा रतलाम है। देखिए रतलाम से उज्जैन पहुंचिए आप लोग, और उज्जैन हो गया, आगर हो गया आपका, रतलाम उज्जैन आगर हो गया आपका। आगर के बाद आप देखेंगे राजगढ़ हो गया आपका, क्या राजगढ़ हो गया आपका, भोपाल हो गया, भोपाल यहीं आप देखेंगे सीहोर है आपका, सीहोर से होके जाती है। और सीहोर से देखेंगे आप लोग की विदिशा रायसेन, विदिशा रायसेन, और आप देखेंगे विदिशा रायसेन, सागर, दमोह, दमोह के बाद आप देखेंगे जबलपुर, जबलपुर, और आप देखेंगे कटनी, उमरिया और शहडोल, क्या शहडोल। और पहले शाजापुर जिले से कर्क रेखा गुजरती थी, लेकिन अब शाजापुर जिले से आगर जिला अलग हो गया तो वहाँ से गुजरती है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इनसे क्वेश्चंस पूछ लेता है, क्या कर लेता है? पूछ लेता है। क्या कर लेता है? पूछ लेता है कई बार।
कर्क रेखा पर अगर भारत राज्यों की बात करें तो आठ राज्यों से जाती है, ये भी याद रख लीजिए, इससे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे कि यहाँ से आप लोग शुरू कर लीजिए, पहले गुजरात चलिए आप लोग, फिर आप लोग राजस्थान आ जाइए, मध्यप्रदेश पहुँच जाइए, छत्तीसगढ़ पहुँच जाइए, झारखंड पहुँच जाइए, पश्चिम बंगाल पहुँच जाइए और त्रिपुरा आ जाइए, और त्रिपुरा के बाद मिजोरम आ जाइए। तो आठ टोटल आपके राज्य हैं जिनसे कर्क रेखा होकर गुजरती है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। भारत की कुल क्षेत्र में, कुल क्षेत्रफल में मध्यप्रदेश का स्थान प्रतिशत कितना है? तो नौ दशमलव, ये आप देखेंगे नौ दशमलव अड़तीस परसेंट क्षेत्रफल है। राज्य का सबसे ऊंचा स्थान कौन है? धूपगढ़ी पहाड़ी, ये महादेव पहाड़ी पर देखने को मिलेगा। राज्य का सबसे निचला स्थान कौन सा है? नर्मदा सोन घाटी। सर्वाधिक गर्म स्थान कौन सा है? खजुराहो। सबसे ठंडा स्थान ये शिवपुरी। और प्रदेश की सबसे बड़ी नदी नर्मदा नदी है, ये आप सभी जानते हैं कि तेरह सौ बारह किलोमीटर इसकी लंबाई है। और सीमावर्ती राज्यों से जुड़े जिले देख लीजिए, उत्तर प्रदेश से आप देखेंगे चौदह जिले जुड़े, भिंड, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, दतिया, शिवपुरी, सागर, सिंगरौली, अशोकनगर, मुरैना और निवाड़ी। छत्तीसगढ़ से छह जुड़े हैं, सीधी, शहडोल, डिंडोरी, बालाघाट, सिंगरौली, अनूपपुर। और राजस्थान से दस, मुरैना, शिवपुरी, गुना, राजगढ़, नीमच, मंदसौर, रतलाम, झाबुआ, शिवपुर, आगर मालवा। और आप देखेंगे कि आपका गुजरात से जो झाबुआ और अलीराजपुर, और महाराष्ट्र नौ, अलीराजपुर, बड़वानी, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, तो ये भी याद रखिएगा। और मध्यप्रदेश से अगर ये आप लोग याद रख सकते हैं तो याद आपके पास मेमोरी है तो याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश के ग्यारह जिले आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, ललितपुर, बांदा, मिर्जापुर, इलाहाबाद, प्रयागराज, महोबा और सोनभद्र और चित्रकूट, इन सभी जिलों की सीमा उत्तर प्रदेश के मध्यप्रदेश से लगती है। राजस्थान के दस जिलों की सीमा मध्यप्रदेश से लगती है। प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, बारान, झालावाड़, सवाई माधोपुर, कोटा, धौलपुर, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, करौली। महाराष्ट्र के आठ जिले हैं धुले, नागपुर, अमरावती, भंडारा, बुल्ढाना, गोंदिया, नंदुरबार, जलगांव। छत्तीसगढ़ के साथ हैं राजनांदगांव, कबीरधाम, बिलासपुर, मुंगेली, सूरजपुर, कोरिया, बलरामपुर। और गुजरात के दो जिले हैं दाहोद और बड़ोदरा। ये भी छोटी बातें हैं मगर याद रखिएगा। मध्यप्रदेश के जलप्रपात देख लीजिए, इनसे क्वेश्चंस पूछे जाने की पूरी संभावना रहती है। एक दो क्वेश्चंस हर परीक्षा में आ जाते हैं, क्या आ जाते हैं, हर परीक्षा में पूछ लेता है आपसे। तो ये जलप्रपात हो गए, ये स्थान हो गए, नदी हो गई। तो कपिल कपिल धारा जलप्रपात ये अमरकंटक अनूपपुर में देखने को मिलेगा, किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर है। दुग्ध धारा जलप्रपात ये अमरकंटक अनूपपुर में देखने को मिलेगा, किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर है। धुआंधार जलप्रपात ये भेड़ाघाट नदी पर भेड़ाघाट जबलपुर में देखने को मिलेगा, किस नदी पर है? ये आपका नर्मदा नदी पर है, किस पर? नर्मदा नदी पर। सहस्त्रधारा जलप्रपात ये महेश्वर में है, ये आप देखेंगे नर्मदा नदी पर देखने को मिलेगा। मंदार जलप्रपात ये खंडवा में है, नर्मदा नदी पर।
दर्दी जलप्रपात ये खंडवा में है नर्मदा नदी पर। तो कपिल धारा जलप्रपात, दुग्ध धारा जलप्रपात, धुआंधार, सहस्त्रधारा, मंधार और दर्दी ये सभी आपका नर्मदा नदी पर है। भालकुंड जलप्रपात एक सागर में है बीना नदी पर। पाताल पानी जलप्रपात इंदौर में है चंबल नदी पर। झाड़ी दहा जलप्रपात इंदौर में है जबलपुर नदी पर, इंदौर में है चंबल नदी पर। चुलिया जलप्रपात, चुलिया जलप्रपात मंदसौर में है चंबल नदी पर। राहतगढ़ जलप्रपात ये सागर में है चंबल नदी पर। केवटी जलप्रपात ये रीवा, रीवा में देखने को मिलेगा महानदी नदी पर है। चचाई जलप्रपात ये आप देखेंगे रीवा में बीहड़ नदी पर है, ये भी कई बार पूछ लिया। चचाई जलप्रपात रीवा में बीहड़ नदी पर। बहुटी बहुती जलप्रपात ये सेलन नदी पर है रीवा में। पांडव जलप्रपात ये पन्ना में है केन नदी पर। अप्सरा जलप्रपात पचमढ़ी में। रजत जलप्रपात पचमढ़ी में। डचेस फॉल पचमढ़ी में। बी फॉल पचमढ़ी में। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और वर्तमान में मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात बहुटी जलप्रपात है जो रीवा नदी में देखने, रीवा जिले में देखने को मिलेगा। इसकी अगर ऊंचाई देखें तो एक सौ अंठानवे मीटर या छः सौ पचास पचास फीट है, जबकि इससे पहले चचाई जलप्रपात मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात था जिसकी अगर आप लोग लब ऊंचाई देखें तो 130 मीटर था ये। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगर, इनसे भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है। ये नदी हो गई, नगर हो गया। नर्मदा नदी के किनारे अगर आप देखें तो आपका ओंकारेश्वर हो गया, अमरकंटक, होशंगाबाद, जबलपुर, महेश्वर। चंबल नदी के शिवपुर, महू, रतलाम, मुरैना। ताप्ती नदी के मुल्ताई, बुरहानपुर। बेतवा नदी के ओरछा, सांची, विदिशा, गुना। पार्वती नदी के शाजापुर, आष्टा, राजगढ़। सिंध के शिवपुरी, दतिया, काला काली सिंध, बागली, देवा, सोन कक्ष। क्षिप्रा नदी के उज्जैन, खान नदी के इंदौर, माही नदी के कुची और धार। ये भी आप लोग छोटी छोटी बातें हैं लेकिन याद रखिएगा। अब प्रदेश में प्रथम देख लेते हैं कि प्रथम राज्यपाल, महिला मुख्यमंत्री कौन हुई, ये सब देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। प्रथम राज्यपाल की बात करें तो डॉक्टर वी पट्टाभी सीतारामैया थे मध्य प्रदेश के। मध्य प्रदेश के प्रथम राज्यपाल डॉक्टर वी पट्टाभी सीतारामैया। प्रथम महिला राज्यपाल सुश्री सरला गेवाल साहब थी। प्रथम मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ला और प्रथम महिला मुख्यमंत्री सुश्री उमरा उमा भारती। और मध्य प्रदेश की एकमात्र अभी तक आप देखिए महिला राज्यपाल की बात कर लीजिए, चाहे मुख्यमंत्री की एक एक महिला ही हुई है। महिलाओं में आप देखेंगे राज्यपाल सरला गेवाल और मुख्यमंत्री उमा भारती जी। ठीक है। और प्रथम विधानसभा अध्यक्ष पंडित कुंजीलाल दुबे, प्रथम विधानसभा उपाध्यक्ष बिन्नू विष्णु विनायक सरवटे, प्रथम विपक्ष का नेता श्री विष्णु नाथ यादव राव तामस्कर, उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्ला, प्रथम महिला न्यायाधीश श्रीमती सरोजनी सक्सेना, प्रथम मुख्य सचिव श्री एच एस कामत, प्रथम निर्वाचन आयुक्त एन बी लोहानी, प्रथम लोकायुक्त पी बी दीक्षित, राज्य सूचना आयुक्त टी एन श्रीवास्तव, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर सवाई सिंह सिसोदिया। प्रथम विपक्ष की महिला नेता जमुना देवी। प्रथम नोबेल शांति पुरस्कार प्राप्तकर्ता ये सत, कैलाश सत्यार्थी, बचपन बता बचाओ आंदोलन, कई बच्चों की जिंदगियां संवारी इन्होंने। विदेश का प्रथम बिजली परमाणु बिजली घर चुटका गांव मंडला में। और प्रदेश का पहला अंतर्राष्ट्रीय प्रदेश का पहला आईटी पार्क भोपाल में। प्रदेश का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा टर्मिनल भोपाल। प्रदेश का पहला शिल्प ग्राम ये छतरपुर। प्रदेश का पहला कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर में। कहाँ? जबलपुर में। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर यूनिवर्सिटी 1946 में बनी थी। कब? 1946 में। पहला आईएसओ प्रमाण पत्र एपी एपी कार्यालय एसपी कार्यालय देवास है। प्रदेश का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कान्हा किसली है। प्रथम प्रदेश का प्रथम ड्राई पोर्ट ये आप देखें पीथमपुर है। प्रदेश का प्रथम खुली जेल नवजीवन आश्रम ये होशंगाबाद में है। प्रदेश का पहला सूचना प्रौद्योगिकी आईटी विश्वविद्यालय ग्वालियर में है। प्रदेश का प्रथम डीएनए प्रयोगशाला सागर में है। प्रदेश की जड़ी बूटी बैंक फनार पानी पचमढ़ी में है। कहाँ है? पचमढ़ी में है। मध्य भारत में प्रथम मध्य प्रदेश, अब यानी यानी कि कहने का मतलब समझ रहे हैं आप लोग, मध्य प्रदेश किन में प्रथम स्थान पर है देश में। देश की सबसे बड़ी मस्जिद बड़ी मस्जिद ताज उल मस्जिद ये भोपाल में देखने को मिलेगी। देश में ऑप्टिकल फाइबर की सर्वप्रथम स्थापना मंडीदीप भोपाल में। सर्वप्रथम ग्राम स्वराज व्यवस्था स्थापित करने वाला राज्य आपका मध्य प्रदेश है। देश में हीरा उत्पादन करने वाला भारत का प्रथम राज्य मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश में पन्ना जिला आपने सुना होगा। भारत का प्रथम घोषित पर्यटन नगरी ये आप देखिए शिवपुरी है। भारत का प्रथम घोषित पर्यटक पर्यटन नगरी शिवपुरी है। दे, देश का पहला माइक्रोचिप्स बनाने का कारखाना भोपाल। भारत का पहला मलखम्ब अकादमी स्थापित करने वाला राज्य उज्जैन में है ये मलखम्ब अकादमी मध्य प्रदेश में। डीएनए टेस्ट बाघों का कराने वाला पहला राज्य मध्य प्रदेश, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व। देश का पहला गौ अभ्यारण्य स्थापित करने वाला राज्य आगर मालवा में है, मध्य प्रदेश ही है। आईएसओ 9001 2008 का अवार्ड पाने वाला पहला राष्ट्रीय उद्यान वन विहार है, ये भोपाल है। वन विहार जाइए आप लोग भोपाल। आपने देखा होगा भारत भ्रमण के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसमें हम लोगों ने जब सफ़र यहाँ किया हुआ था, गए गए हुए थे, तो उसका वीडियो भी पड़ा हुआ है, देख सकते हैं उसमें। कृषि आर्थिक सर्वेक्षण प्रस्तुत करने वाला देश का पहला राज्य आपका एमपी ही है, मध्य प्रदेश है। देश का सर्वाधिक सोयाबीन उत्पादन करने वाला राज्य मध्य प्रदेश है। देश का एकमात्र मानव संग्रहालय स्थापित करने वाला राज्य भोपाल है, क्या मध्य प्रदेश ही है, तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। देश में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या के आधार पर प्रथम राज्य मध्य प्रदेश है आपका।
और वनों का पूर्ण राष्ट्रीयकरण करने वाला देश का प्रथम राज्य मध्य प्रदेश है। एशिया का प्रथम शारीरिक शिक्षा विद्यालय ग्वालियर है। Lakshmibai national institute university of physical education के नाम से भी जानते हैं, ग्वालियर में है। एशिया का प्रथम लेजर अनुसंधान केंद्र, ये लेजर आप देखें इंदौर है मध्य प्रदेश में। बब्बर शेर हेतु तैयार अभ्यारण्य कूनो पालनपुर मध्य प्रदेश में ही है। भारत में संगमरमर की प्रथम इमारत होशंग शाह का मकबरा, ये धार मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा, धार मध्य प्रदेश में। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं आपके परिवहन और संचार पर, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस क्या रहता है पूछता है आपसे। क्या पूछता है? क्वेश्चंस ही पूछेगा और क्या पूछेगा। ये आप देखें सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच थ्री है मध्य प्रदेश का। सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच तीन सौ उनतालीस बी है। प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन इटारसी है। प्रदेश में लोक निर्माण विभाग द्वारा संधारित सड़कों की लंबाई या राष्ट्रीय राजमार्ग, प्रांतीय राजमार्ग, मुख्य जिला मार्ग, अन्य जिला ग्रामीण मार्ग, कुल योग। तो ये 2020 के नवंबर के आंकड़े देख लीजिए, पहले के अगर आपको याद रखना है तो रख लीजिए। तो राष्ट्रीय राजमार्ग आठ हज़ार आठ सौ अंठावन किलोमीटर और प्रांतीय राजमार्ग ग्यारह हज़ार तीन सौ नवासी, मुख्य जिला मार्ग बाईस हज़ार इक्यानवे, अन्य जिला मार्ग यानी कि ग्रामीण मार्ग ये अट्ठाईस हज़ार छः सौ तेईस तेईस और कुल है इसका सत्तर हज़ार सत्तर हज़ार नौ सौ इक्या इकसठ। तो ये भी सड़क परिवहन अगस्त 2020 में देख लीजिए, कब? 2020 में। तो इसमें पक्की सड़कें आप देखेंगे किलोमीटर में सड़सठ हज़ार दो सौ, कच्ची सड़कों की लंबाई दो हज़ार किलोमीटर, राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई आठ हज़ार आठ सौ अंठावन किलोमीटर, पंजीकृत वाहन हजार में चौदह हज़ार सात सौ छः। ये आप देख लीजिए। प्रदेश के प्रमुख आकाशवाणी केंद्र उनकी स्थापना, इंदौर आकाशवाणी केंद्र ये बाईस मई उन्नीस सौ उन्नीस सौ पचपन में इसकी स्थापना हुई थी, बाईस मई उन्नीस सौ पचपन। भोपाल आकाशवाणी केंद्र इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन में इसकी स्थापना हुई थी। जबलपुर आकाशवाणी केंद्र ये ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को। ग्वालियर आकाशवाणी केंद्र ये पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ चौंसठ को। छतरपुर आकाशवाणी केंद्र ये सात अगस्त उन्नीस सौ छिहत्तर को। सागर आकाशवाणी केंद्र ये आप देखें दो मई उन्नीस सौ तिरानवे को। इन्हें डेट भी याद रखिए, पूछ लेता है कई बार। ये आप देखें मध्य प्रदेश में संचार की बात करें, डाकघर ये आपकी 2019-20 के आंकड़े हैं, अगर नए आंकड़े आए तो उससे आप लोग अपडेट कर लीजिएगा। आठ हज़ार दो सौ सत्तर सतहत्तर पत्त पेटी पतपेटी ये तैंतीस हज़ार नौ तैंतीस हज़ार छः सौ इक्यानवे। टेलीकॉम टेलीफोन कनेक्शन ये चौ दो लाख चवालीस हज़ार एक सौ छप्पन। आजकल तो आप देख रहे हैं कि मोबाइल हो चुका है। टेलीफोन केंद्र ये दो हज़ार दो सौ पैंतीस, दूरदर्शन ट्रांसमीटर ये पैंतालीस, दूरदर्शन केंद्र स्टूडियो जीरो तीन, आकाशवाणी केंद्र सत्ताईस।
मध्यप्रदेश के ऐतिहासिक दुर्ग देख लीजिए, जिले देख लीजिए, किले, ये उनका नाम हो गया, ये निर्माण काल जिनने करवाया, निर्माणकर्ता देख लीजिए। ग्वालियर दुर्ग, ग्वालियर का किला आप लोगों ने देखा होगा, आठवीं शताब्दी में इसका निर्माण हुआ था, राजा सूरज सेन ने इसका निर्माण करवाया था। चंदेरी का किला अशोकनगर में देखने को मिलेगा, ग्यारहवीं शताब्दी में इसका निर्माण करवाया था पीतिहार राजा कीर्तिपाल ने। गिन्नौरगढ़ का दुर्ग ये रायसेन में तेरहवीं शताब्दी में महाराज उदय वर्मन ने। असीरगढ़ का किला बुरहानपुर में चौदहवीं शताब्दी में इसका निर्माण हुआ, आशा अहीर राजा ने करवाया था। धार का किला धार में तेरह सौ चवालीस में मोहम्मद बिन तुगलक ने इसका निर्माण करवाया था। बांधवगढ़ का किला उमरिया में चौदहवीं शताब्दी में बघेल के राजाओं ने, बघेलखंड के राजाओं ने इसका निर्माण करवाया था। मंदसौर का किला मंदसौर में चौदहवीं शताब्दी में इसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। नरवर का किला शिवपुरी में ये चौदहवीं शताब्दी में राजा नल के द्वारा करवाया गया था। रायसेन दुर्ग ये आपका रायसेन में सोलहवीं शताब्दी में राजा राजबसंती के द्वारा करवाया गया था। मंडला का दुर्ग मंडला में सोलहवीं शताब्दी में राजा नरेश नरेंद्र शाह ने करवाया था। गढ़कुंडार किला ये टीकमगढ़ में ये सोलहवीं शताब्दी में आप देखें केट सिंह ने केट सिंह ने इसका क्या करवाया था निर्माण। ओरछा दुर्ग ये निवाड़ी जिले में सत्रहवीं शताब्दी में इसका निर्माण करवाया था राजा बीर सिंह बुंदेला के द्वारा। अजयगढ़ का दुर्ग ये पन्ना में अठारहवीं शताब्दी में राजा अजयपाल के द्वारा करवाया गया था। ये छोटे छोटे हैं लेकिन इन्हें याद रखिएगा। ग्वालियर दुर्ग ग्वालियर में, चंदेरी का किला अशोकनगर में, गिन्नौरगढ़ का दुर्ग रायसेन में, असीरगढ़ का किला बुरहानपुर में, धार का किला धार में, बांधवगढ़ का किला उमरिया में, बंद मंदसौर का किला मंदसौर में, ये नरवर का किला शिवपुरी में, रायसेन दुर्ग रायसेन में, मंडला दुर्ग मंडला जिले में, गढ़कुंडार ये टीकमगढ़, ओरछा आपका निवाड़ी ओरछा रामलला से जुड़ा हुआ है भगवान से, अजयगढ़ का दुर्ग पन्ना में। आप प्रमुख समाधि और मकबरे देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चन पूछ लेता है। तानसेन की समाधि मजार कहाँ है? ग्वालियर में, तानसेन राजा। मोहम्मद गौस का मकबरा ग्वालियर में, लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर में। अगर ग्वालियर गए होंगे तो फूलबाग आप लोगों ने देखा होगा। झलकारी बाई की समाधि रानी लक्ष्मीबाई की अंग रक्षिका थी एक, इनकी आप लोग देखें तो कहाँ है इनकी समाधि? ग्वालियर में ही है, ग्वालियर में, ठीक है। हस्सू खां और हदीव खां का मकबरा ये ग्वालियर में। मुमताज महल की कब्र ये आप देखेंगे बुरहानपुर में। दौलत खां लोधी का मकबरा बुरहानपुर में। शहजादा परवेज का मकबरा ये बुरहानपुर में। काले सेबियत का मकबरा ये अशोकनगर में। काजी का मकबरा अशोकनगर में। सूफी संत व शेखों का मकबरा ये अशोकनगर में। छत्रसाल की समाधि धुबेला छतरपुर में। वेछा रानी का मकबरा छतरपुर में। सवाई सिंह की समाधि ये छतरपुर में। महाराजा किशोर सिंह और उनकी पत्नी का मकबरा पन्ना में। रानी दुर्गा दुर्गावती की समाधि बरेला जबलपुर में। और आप देखेंगे कि नवाब नवाब सिद्दीकी की हसन खां का मकबरा भोपाल में। होशंगा होशंग शाह का मकबरा मांडू में। महमूद खिलजी का की कब्र ये मांडू में, कहाँ? मांडू में, तो ये भी है।
मोहम्मद खिलजी की कब्र ए मांडू में, महारानी सांख्या राजे सिंधिया की समाधि शिवपुरी में, तत्या टोपे की समाधि शिवपुरी में, महादेव राव सिंधिया की समाधि शिवपुरी में, बैजू बावरा की समाधि चंदेरी में, अब्दुल्ला शाह चंगल का मकबरा ये धार में, कहाँ? धार में, तो ये भी याद रखिएगा। पेशवा बाजीराव की समाधि, पेशवा बाजीराव की समाधि आप देखें खरगोन रावरखेड़ी में, पीर बुधान का मकबरा सांवरा क्षेत्र शिवपुरी में, गिरधारी बाई की समाधि रानी अवंती बाई की सहायिका मंडला में, बाबा मस्ताना अली शाह की मजार ये धमोनी सागर में, काना बाबा की समाधि ये सोडलपुर हरदा में, गन्ना गन्ना बेगम की अक्का मकबरा नूराबाद मुरैना में, दोस्त मोहम्मद और फतेह फतेह बीबी का मकबरा हुजूर भोपाल में, रानी रूपमती बाज बहादुर की मजार ये सारंगपुर राजगढ़ में, मोहम्मद आलम मुनब्बर खां का मकबरा शिवपुर में, मल्हार राव होलकर की समाधि आलमपुर भिंड में, हरदौली की समाधि ये निवाड़ी आप देखिए हरदौली की समाधि ओरछा में है, आप देखते हैं हरदौल ये मनौती रहती है, देखिए आपके यहाँ शादी होती है बुंदेलखंड में खासकर, तो उनके यहाँ एक कार्ड निमंत्रण कार्ड जरूर दिया जाता है, तो ओरछा में पड़ता है निवाड़ी जिले में। रानी अवंतीबाई की समाधि ये डिंडोरी में, किसमें? डिंडोरी में। मध्यप्रदेश के प्रमुख महल देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना। तो दाही महल ये मांडू धार में, असरफी महल मांडू धार में, रानी रूपमती महल मांडू धार में, जहाज महल मांडू धार में, हिडोला महल मांडू धार में, खरबूजा महल धार में, छप्पन महल मांडू धार में ही देखने को मिलेगा। कहाँ? और फिर आप देखेंगे कि आपका ये आप देखेंगे अंधा महल ये धार में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? धार में देखने को मिलेगा। गुजरी महल ग्वालियर में, जयविलास महल ग्वालियर में, कर्ण महल ग्वालियर में, विक्रम महल ये भी ग्वालियर में, शाहजहां महल ग्वालियर में, हवा महल चंदेरी अशोकनगर में, नौखंडा महल ये चंदेरी अशोकनगर में, राजमहल ये अशोकनगर में, बादल महल रायसेन में भी है और ग्वालियर में भी है, राजा रोहित महल रायसेन में, इत्तेदार महल रायसेन में, कालिया देह महल उज्जैन में देखने को मिलेगा, मदन महल जबलपुर में, सतकंडा महल दतिया में, राजा अमन महल ये अजयगढ़ पन्ना में, पन्ने जिले में, ठीक है। और बघेलन महल ये मंडला में, जहांगीर महल ओरछा में निवाड़ी में, और आपको ग्वालियर में भी देखने को मिलेगा। मोती महल डिंडोरी और बुरहानपुर में है, शौकत महल भोपाल में, क्राउन महल रतलाम में, ताराबाई महल शाजापुर में, शीश महल नीमच और टीकमगढ़ में है, दोनों जगह, धुबेला महल छतरपुर में।
अब देखिए मध्यप्रदेश में जो समारोह होते हैं इनसे भी तो क्वेश्चंस आते हैं आपकी परीक्षा में। तो ये नाम हो गया उन समारोह का, ये स्थल हो गया जहाँ होते हैं। तो आप सभी जानते हैं कि कालीदास समारोह ये उज्जैन में होता है, खजुराहो नृत्य समारोह ये खजुराहो में होता है, तांस ये आप देखिए छतरपुर जिले में पड़ता है खजुराहो, तानसेन समारोह ग्वालियर में, मालवा उत्सव इंदौर उज्जैन मांडू में होता है, उस्ताद अलाउद्दीन खां मेहर सतना में होता है और विभिन्न शहरों में भी होता है, लेकिन उस्ताद अलाउद्दीन खां मेहर सतना जरूर याद रखिए। आमिर खां संगीत समारोह इंदौर में, ओरछा उत्सव ये आप देखिए टीकमगढ़ में, मध्यप्रदेश समारोह दिल्ली में, तुलसी समारोह चित्रकूट सतना, मुक्तिबोध समारोह भिंड। अगर देखिए ओरछा के बारे में कुछ आए तो आप निवाड़ी लगाया करिएगा, अगर निवाड़ी दिया गया है तो। मध्यप्रदेश की प्रमुख जो सिंचाई परियोजनाएं हैं इनके बारे में भी देख लीजिए, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्या क्वेश्चंस आते हैं। ये परियोजना हो गई और ये नदी हो गई लाभान्वित जिले और विशेष इन पर कुछ पॉइंट इनके बारे में, जैसे चंबल नदी, आप सभी जानते हैं कि चंबल नदी पर है। नीमच, मंदसौर, भिंड, मुरैना, ग्वालियर, श्योपुर इससे लाभान्वित वाले जिले हैं। यह प्रदेश की पहली परियोजना और मध्यप्रदेश और राजस्थान की संयुक्त बहुउद्देशीय परियोजना है। रानी अवंतीबाई ये नर्मदा नदी पर है, जबलपुर, सिवनी, मंडला इससे लाभान्वित होते हैं। इस परियोजना के तहत निर्मित बरगी बांध नर्मदा नदी पर निर्मित पहला बांध है। क्या है? पहला बांध है। फिर आप देखेंगे सागर बरगी परियोजना ये इसी पर है, नर्मदा नदी पर, ठीक है, ये नर्मदा नदी पर, ठीक है, बरगी परियोजना के नाम से भी जानते हैं ना आप लोग। तवा परियोजना ये नर्मदा नदी पर होशंगाबाद इससे लाभान्वित होता है। तवा परियोजना के तहत होशंगाबाद जिले के रानीपुर गांव में बांध बनाया गया है। इंदिरा सागर परियोजना ये नर्मदा में खंडवा नदी, खंडवा जिला इसका लाभान्वित होता है। मध्यप्रदेश की सबसे बड़ी परियोजना जो भारत में सर्वाधिक पानी भंडार भंडारण क्षमता रखती है। ओंकारेश्वर परियोजना ये भी नर्मदा नदी पर, खंडगा खंडवा खरगोन धरगोन इससे खरगोन धार इससे लाभान्वित होता है। यह परियोजना खंडवा जिले के मंधाता ग्राम के समीप इंदिरा सागर परियोजना से 40 किलोमीटर दूर स्थित है। महेश्वर परियोजना यह भी नर्मदा नदी पर है, खरगोन इससे लाभान्वित होता है। महेश्वर परियोजना खरगोन में स्थित नर्मदा घाटी परियोजना का महत्वपूर्ण हिस्सा है। मान परियोजना ये आप देखिए मान नदी पर है, धार जिला इससे लाभान्वित होता है। इस परियोजना से धार जिले के आदिवासी बहुल तहसील मनावर, कुची और गंधवाना वानी लाभान्वित होते हैं। जोबट परियोजना हथनी नदी पर है, झाबुआ में, इसे शहीद चंद्रशेखर आजाद सागर परियोजना के नाम से भी आप लोग जानते हैं। सरदार सरोवर परियोजना ये नर्मदा नदी पर है। इस परियोजना में मध्यप्रदेश, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र राज्य शामिल हैं। चार राज्य एमपी, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र। पेंच परियोजना ये पेंच नदी पर है, छिंदवाड़ा बालाघाट इससे लाभान्वित होते हैं। मध्यप्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है। थावर परियोजना बैनगंगा नदी पर है, मंडला में, इससे लाभान्वित होता है। यह परियोजना गोदावरी की सहायक नदी बैनगंगा पर है। उर्मिल परियोजना उर्मिल नदी पर है, छतरपुर, इससे लाभान्वित होता है। और मध्यप्रदेश उत्तर प्रदेश की एक अंतर्राज्यीय परियोजना है।
माता टीला बांध राजघाट जिसे कहते हैं बेतवा नदी पर है। मध्यप्रदेश उत्तर प्रदेश के कुछ भाग इससे लाभान्वित होते हैं। यह मध्यप्रदेश व उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। इस परियोजना के तहत रानी लक्ष्मीबाई बांध बनाया गया है। वाण सागर परियोजना सोन नदी पर है। रीवा, सीधी, सतना, शहडोल इससे लाभान्वित होते हैं। यह मध्यप्रदेश उत्तर प्रदेश बिहार की संयुक्त परियोजना है। कैन बेतवा परियोजना एक कैन नदी कैन बेतवा नदी पर है। छतरपुर, पन्ना, टीकमगढ़ और बुंदेलखंड के अन्य प्रमुख जिले और कुछ कुल मिलाकर नौ जिले इससे लाभान्वित होते हैं मध्यप्रदेश के। ये कैन बेतवा परियोजना आप देख रहे हैं, यह मध्यप्रदेश उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। ये बहुत समय से पेंडिंग में पड़ी हुई थी। चोरल परियोजना चोरल इंदौर में है। यह अंतरघाटी परियोजना है। हलाली परियोजना हलाली नदी पर है। विदिशा रायसेन इससे लाभान्वित होते हैं। इस परियोजना को सम्राट अशोक सागर परियोजना के नाम से भी आप लोग जानते हैं। अब देखिए वन्य जीव जो वन वन्य जीव राष्ट्रीय उद्यान देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चंस पूछा जाता है। वनों का राष्ट्रीयकरण करने वाला देश का प्रथम राज्य मध्यप्रदेश, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला राज्य मध्यप्रदेश। ये आप देखेंगे सतहत्तर हजार चार सौ बयासी वर्ग किलोमीटर में फैले हुए हैं। सबसे बड़ा वन क्षेत्र वाला क्षेत्र वाला जिला खंडवा, सबसे छोटा वन क्षेत्र वाला जिला शाजापुर। राज्य की पहली वन नीति जारी कर होने का वर्ष उन्नीस सौ बानवे में पहली नीति आई थी। राज्य का सबसे बड़ा वन बेल्ट खंडवा और राज्य का सबसे छोटा वन बेल्ट होशंगाबाद। राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कान्हा किसली, राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान फॉसिल डिंडोरी में देखने को मिलेगा। कहाँ? डिंडोरी में। और प्रदेश का सबसे अभ्यारण्य सबसे बड़ा अभ्यारण्य नौरादेही, कौन? नौरादेही। वन्य जीव पहला वन्य जीव जागरूकता केंद्र रा, राला मंडल इंदौर में। एकमात्र उद्यान की महाविद्यालय स्थित है मंदसौर में। आईएसओ 9001 2008 अवार्ड पाने वाला देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल में है। प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान जहां बेडरी प्रजाति के बारहसिंगा पाए जाते हैं कान्हा किसली। विश्व का की पहली राइट टाइगर सफारी मुकुंदपुर सतना में। विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य वाला जिला आगर मालवा। राज्य का एकमात्र रेप्टाइल पार्क जिला पन्ना। विश्व को सर्वप्रथम सफेद शेर सफेद शेर देने वाला जिला रीवा। राज्य के राष्ट्रीय उद्यानों में सर्वाधिक पाए जाने वाला जीत जीव चीतल है, तो ये भी याद रखिएगा। फॉरेस्ट स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2019 के अनुसार मध्यप्रदेश का रिकॉर्ड बंद, ये भी नए नए आंकड़े आते रहते हैं तो आप लोग उसी के हिसाब से अपडेट हो कर लिया करिएगा। रिकॉर्ड वन क्षेत्र हो गया, क्षेत्रफल वर्ग किलोमीटर में। आरक्षित क्षेत्र इकसठ हजार आप देखेंगे आठ सौ छियासी वर्ग किलोमीटर में पैंसठ दशमलव छत्तीस परसेंट। संरक्षित क्षेत्र इकतीस हजार अंठानवे वर्ग किलोमीटर बत्तीस दशमलव चौरासी वर्ग चौरासी परसेंट। आओ अवर्गीकृत क्षेत्र एक हजार सात सौ पाँच वर्ग किलोमीटर यानी कि एक दशमलव अस्सी परसेंट, एक कुल मिलाकर आपकी चौरानवे हजार छः सौ नवासी वर्ग किलोमीटर में। मध्यप्रदेश का जिलावार वनावरण रिपोर्ट 2019 के हिसाब से भौगोलिक क्षेत्रफल के आधार क्षेत्रफल के प्रतिशत के आधार पर सर्वाधिक होगा ये ऊपर और नीचे सबसे कम। तो आप देखें बालाघाट में जंगल ही जंगल देखने को मिलेगा, तिरपन दशमलव चवालीस परसेंट, श्योपुर दूसरे, उमरिया फिर मंडला परसेंट में याद रख सकते हैं। सबसे कम उज्जैन में, शाजापुर, फिर उसके बाद रतलाम, भिंड। तो सबसे कम उज्जैन और सबसे ज़्यादा बालाघाट। क्षेत्रफल के आधार पर, प्रतिशत के आधार पर है, क्षेत्रफल के आधार पर वर्ग किलोमीटर में सर्वाधिक बालाघाट में, ये आप देखें चार हज़ार नौ सौ बत्तीस दशमलव जीरो छः किलोमीटर, और छिंदवाड़ा दूसरे नंबर पर, बैतूल तीसरे, श्योपुर चौथे, और सबसे कम उज्जैन छत्तीस दशमलव बाईस वर्ग किलोमीटर में है। ठीक है, तो सबसे कम देखिए क्षेत्रफल के बारे में बात कर लीजिए, चाहे आप लोग प्रतिशत के मामले में, उज्जैन सबसे नीचे है और ऊपर आपका सर्वाधिक है आपका कौन, बालाघाट। तो ये छोटी बातें हैं, याद रखिएगा। अब विशेष प्रकार के पक्षी पशुओं के लिए संरक्षित क्षेत्र देख लीजिए। एक घड़ियाल मगरमच्छ के लिए चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य ये मुरैना में है, सोन नदी अभ्यारण्य ये सीधी में है, कैन नदी अभ्यारण्य ये छतरपुर में है, दूजराज राजपक्षी राजकीय पक्षी के लिए सैलाना अभ्यारण्य ये रतलाम में है। ठीक है, और खरमोर पक्षी के लिए सैलाना अभ्यारण्य ये रतलाम में है, सरदारपुर अभ्यारण्य ये धार में है, सोन चिड़िया चिड़िया के लिए घाटी गांव अभ्यारण्य ग्वालियर में, करेरा अभ्यारण्य शिवपुरी में, एशियाई सेल के लिए कौन कूनो पालमपुर अभ्यारण्य कूनो राष्ट्रीय उद्यान ये शिवपुर में आपको देखने को मिलेगा। प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल उद्यान और अभ्यारण्य देख लीजिए आप लोग, इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्या होते हैं, पूछे जाते हैं। ये राष्ट्रीय अभ्यारण्य हो गया, अभ्यारण्य हो गया, जिला हो गया, प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किस वर्ष में ये कान्हा किसली ये मंडला बालाघाट में है, इन दोनों जिलों में फैला हुआ है, मंडला बालाघाट में। कौन सा, कान्हा किसली। उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में इन्हें प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था। पेंच ये सिवनी छिंदवाड़ा में फैला हुआ है, उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में इसे शामिल किया गया था। बांधवगढ़ उमरिया में है, इसे उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में शामिल किया गया था। पन्ना आपका पन्ना छतरपुर में है, उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में। सतपुड़ा आपका होशंगाबाद में है, सन उन्नीस सौ निन्यानवे में, सन दो हज़ार में इसे शामिल किया गया था। संजय दुबरी ये सीधी में है, दो हज़ार आठ नौ में इसे शामिल किया गया था। रातापानी ये आप देखेंगे रायसेन सीहोर में दो हज़ार तेरह में, कुछ स्रोतों में बारह इसकी डेट दी गई है। मध्य प्रदेश के जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र biosphere reserve, Pachmarhi biosphere reserve, Pachmarhi Hoshangabad में मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे में से घोषित किया गया था। अच, अचानक अचानक मार ए अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व, अमरकंटक अनूपपुर में मार्च 2005 में। पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व ए पन्ना में अगस्त 2011 में। मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान देख लीजिए, कान्हा किसली ये मंडवा मंडला और बालाघाट में 940 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, स्थापना 1955 में हुई। माधवगढ़ शिवपुरी में है, ये 900 कितना, ये तीन सौ चौवन दशमलव इकसठ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी। बांधवगढ़ उमरिया में है, चार सौ अड़तालीस दशमलव आठ सौ बयालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ अड़सठ में इसे इसकी स्थापना हुई। पन्ना पन्ना छतरपुर में पाँच सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर में है, उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई। संजय सीधी में है, ये चार सौ सड़सठ वर्ग किलोमीटर में उन्नीस सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना हुई। सतपुड़ा आपका होशंगाबाद में पाँच सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी स्थापना हुई। पेंच आपका सिवनी छिंदवाड़ा में नौ सौ दो सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी। घुघुआ घुघुआ फॉसिल जीवाश्म ये डिंडोरी में है, जीरो दो सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है और आप देखेंगे कि उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी। वन विहार भोपाल में है, चार सौ चार दशमलव तैंतालीस वर्ग किलोमीटर में है, उन्नीस सौ तिरासी में इसकी स्थापना हुई थी। डायनासोर जीवाश्म ये धार में है, जीरो दशमलव आठ नौ सात चार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, दो हज़ार दस में इसकी स्थापना हुई थी। कूनो आपका श्योपुर में है, दो हज़ार चार में दो चार सौ चार वर्ग किलोमीटर में है, दो हज़ार अठारह में इसकी स्थापना हुई थी। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, याद रखिएगा। मध्यप्रदेश के प्रमुख अभ्यारण्य, ये मुझे लगता है कि देखिए वन्य प्राणी आपको याद रखना है तो आप लोग याद रख सकते हैं, वरना इनका जिला जरूर पूछा जाता है। आपके पास मेमोरी है तो आप याद रख सकते हैं। ये नाम हो गया जिला। नरसिंहगढ़ राजगढ़ में, गांधी सागर मंदसौर में, ये प्रमुख वन्य प्राणी याद रखना है तो रखिएगा। बोरी होशंगाबाद में, पचमढ़ी होशंगाबाद में, दुबरी संजय सीधी में, रातापानी रायसेन श्योपुर में, सीहोर में और ये सिंघौरी ये रायसेन में, नौरादेही सबसे बड़ा है सागर में, पेंच मोंगली सिवनी में, चंबल मुरैना में, कैन घड़ियाल छतरपुर में, कहाँ? छतरपुर में, सोन घड़ियाल ये सीधी में, और आप देखेंगे कहाँ? सीधी में, करेरा शिवपुरी में, घाटी गांव ग्वालियर में, ए बगदरा ये सीधी में, पैन मंडला में, पनपथा उमरिया शहडोल में, सरदारपुर ये धार में, कहाँ? धार में, सैलाना रतलाम में, गंग गंग वो ये आप देखें पन्ना छतरपुर, राला मंडल सबसे छोटा है इंदौर में, वीरांगना दुर्गावती दमोह में, ओरछा निवाड़ी टीकमगढ़ जिले में, सिवनी देवास श्योपुर में, सीहोर में, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। उद्योग खनिज ऊर्जा देख लीजिए, भारत का डेट्राइट पीथमपुर धार में है। भारत का प्रथम ऑप्टिकल फाइबर कारखाना मंडीदीप रायसेन में। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र उज्जैन में है, कहाँ है? उज्जैन में है। और भारत का प्रथम राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र ये आप देखिए इंदौर में। और देखिए एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन सोयाबीन संयंत्र उज्जैन में, भारत का प्रथम राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र इंदौर में। भारत का प्रथम रत्न परिष्कृत केंद्र जबलपुर में। विश्व में तीसरा एशिया में प्रथम लेसर किरण किरण ऊर्जा अनुसंधान केंद्र इंदौर में। राज्य का प्रथम विशेष आर्थिक जोन इंदौर में। औद्योगिक दृष्टि से राज्य में विकसित जिले भोपाल इंदौर जबलपुर, भोपाल इंदौर जबलपुर। और राज्य की मेगा फूड पार्क खरगोन और देवास में। राज्य में ऑटोमोबाइल उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र पीथमपुर धार में। राज्य में एकमात्र घड़ी कारखाना बैतूल में। राज्य में एकमात्र छात्रा छाता उद्योग महू इंदौर में। राज्य में ऑटो क्लस्टर पीथमपुर धार में। राज्य की एमएसएमई विकास नीति 2019, मध्य प्रदेश स्टार्टअप नीति 2019, ये भी बदलती रहती हैं, तो जिस समय पेपर देने जा रहे हैं उस समय करंट अफेयर्स तो आप लोग पढ़ के जाते होंगे ना मध्य प्रदेश का, तो उसमें आप लोग राज्य में शुष्क बंदरगाह मांगलिया इंदौर, राज्य में औद्योगिक स्वास्थ्य प्रयोगशाला इंदौर, राज्य का पहला डेटा सेंटर पार्क इंदौर, राज्य में कील व तार बनाने का कारखाना विदिशा, प्रदेश में कोयला कोयले की सबसे मोटी परत क्षेत्र सिंगरौली, प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला भंडार क्षेत्र सोहागपुर, प्रदेश का प्रथम परमाणु बिजली घर चुटका गांव मंडला, प्रदेश का प्रथम पवन ऊर्जा फार्म की स्थापना धार, विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट ओंकारेश्वर, प्रदेश में सर्वप्रथम बिजली बोर्ड की स्थापना करने वाला राज्य आपका एमपी, कौन सा? मध्यप्रदेश, एमपी मतलब मध्यप्रदेश। जैव ऊर्जा पार्क, ये जैव ऊर्जा पार्क की अगर हम लोग बात करें तो ये आपको देखने को मिलेगा रीवा। प्रदेश में तांबे की खदानें मलाज मजालखंड मलाजखंड, राज्य में हीरे की खदानें पन्ना, राष्ट्रीय विद्युत प्रशिक्षण संस्थान शिवपुरी, राज्य माइनिंग कॉरपोरेशन मुख्यालय भोपाल, राज्य खनिज निगम मुख्यालय भोपाल, ऊर्जा विकास निगम मुख्यालय भोपाल, राज्य की प्रथम खनिज नीति उन्नीस सौ पंचानवे, राज्य में सर्वाधिक पवन चक्कियां इंदौर में है। प्रदेश में स्टोन पार्क कटनी, राज्य में यूरेनियम के भंडार शहडोल और राज्य में सबसे अधिक ग्रेफाइट भंडार बैतूल। ऊर्जा की भारत की ऊर्जा राजधानी सिंगरौली। लौह अयस्क उत्पादन में प्रदेश का कौन सा स्थान है? पांचवा। कौन सा? पांचवें नंबर पर है। ये आपके औद्योगिक केंद्र हैं, उनके क्षेत्र हैं, तो इन्हें भी देख लीजिए, इनसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पीथमपुर ये धार, मेघनगर झाबुआ, पीलूखेड़ी राजगढ़, पुरैना पन्ना, मालनपुर घिरौंगी भिंड, मनेरी मंडला। ये मध्यप्रदेश में स्थापित महत्वपूर्ण उद्योग और उनके उद्योग हो गए, उनके स्थान हो गए। जैसे ये उद्योग कारखाना हो गया स्थान, उद्योग कारखाना स्थान, घड़ी कारखाना बैतूल, हीरा कारखाना पन्ना, लाख कारखाना उमरिया, वनस्पति तेल इकाई शाजापुर, सोयाबीन संयंत्र उज्जैन, दिया सलाई उद्योग ग्वालियर, जड़ी जरी कढ़ाई उद्योग भोपाल, चमड़े का खिलौना इंदौर, धाती मूर्ति उद्योग ये होशंगाबाद, संगमरमर तरासी केंद्र Jabalpur Chhatarpur, biscuit factory Gwalior, PVC pipe factory Satna, sulphuric acid plant Nagda, electronics complex Indore, asbestos cement factory Kaimur, चमड़ा complex Dewas, stainless steel complex Sagar, कृषि कॉम्प्लेक्स छिंदवाड़ा। क्या? छिंदवाड़ा। केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम, ये आप देखेंगे प्रतिष्ठान हो गया, स्थान हो गया, बरस हो गया, विवरण हो गया। गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस आयुध निर्माण फैक्ट्री खमरिया जबलपुर में 1942 में इसकी स्थापना हुई थी। यहाँ युद्ध के उपकरण बनते हैं। गन कैरेज फैक्ट्री जबलपुर में 1943-44 में इसकी स्थापना हुई थी। यहाँ भी युद्ध उपकरण बनते हैं। टेलीकॉम फैक्ट्री जबलपुर में 1943-44 में इसकी स्थापना हुई थी। टेलीफोन और टेलीग्राफिक उपकरण बनते हैं। सिक्योरिटी पेपर मिल होशंगाबाद में उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में इसकी स्थापना हुई थी। बैंक नोट छापने का कागज यहाँ बनता है। हैवी व्हीकल भारी वाहन फैक्ट्री जबलपुर में उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। रक्षात्मक भारी व्यावसायिक वाहन बनते हैं। करेंसी प्रिंटिंग प्रेस देवास में उन्नीस सौ चौहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी। कागजी मुद्रा यहाँ छपती है।
ग्रे आयरन फाउंड्री ये जबलपुर में उन्नीस सौ बहत्तर में इसकी स्थापना हुई थी, कच्चा लोहा से संबंधित। हिंदुस्तान कॉरपोरेशन प्रोजेक्ट मलाजखंड बालाघाट में उन्नीस सौ बयासी में यहाँ इसकी स्थापना हुई थी, कॉपर उत्पादन केंद्र है। बुरहानपुर ताप्ती मिल्स बुरहानपुर में उन्नीस सौ छः सात में इसकी स्थापना हुई थी, सूती कपड़ा और सूत से संबंधित है। The new Bhopal textile limited Bhopal में उन्नीस सौ अड़तीस उनतालीस में इसका स्थापना हुई थी, सूती कपड़ा और सूत से संबंधित है। और दी दी और आप देखिए इंदौर मालवा यूनाइटेड मिल्स इंदौर में उन्नीस सौ सात आठ में सूती कपड़ा और सूत। नेशनल न्यूज पेंट एवं पेपर नेपानगर बुरहानपुर में उन्नीस सौ उनसठ साठ में अखबारी कागज। Bharat heavy electric electricals limited Bhopal में उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। Switch gear control gear transformer turbine traction इसकी यहाँ निर्माण होता है एक तरह से। अब मध्यप्रदेश के प्रमुख पार्क और औद्योगिक जो कॉम्प्लेक्स हैं इनके बारे में जान लीजिए, क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। क्या होते हैं? आते हैं। तो मसाला पार्क ये छिंदवाड़ा में देखने को मिलेगा। जैव प्रौद्योगिकी पार्क ये देपालपुर इंदौर में देखने को मिलेगा। कहाँ? इंदौर में। देश का दूसरा महिला पार्क ये इंदौर में। कहाँ? इंदौर में। बायोटेक्नोलॉजी पार्क इंदौर में। निर्यात उर्वरक औद्योगिक park Dewas. Eco tourism park Rewa. जैव ऊर्जा पार्क रीवा। पहला पुरातत्व पार्क संग्रामपुर दमोह। केंद्रीय खाद्य पार्क सात स्थानों पर, इसमें मंदसौर, खरगोन, देवास, मंडला, होशंगाबाद, छिंदवाड़ा और भिंड शामिल है। पहला IT park Bhopal, plastic park Tamor Raisen, gems एवं jewellery park Indore, electronics complex Indore, leather complex Dewas, agro complex Chhindwara, stainless steel complex Sagar. कहाँ? सागर। मध्यप्रदेश के प्रमुख जो अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र है इनके बारे में जान लीजिए। आरसीबीपी नरोहना नरोहना प्रशासन एवं प्रबंधकीय अकादमी भोपाल, जनजातीय अनुसंधान एवं विकास संस्थान भोपाल, स्वान प्रशिक्षण केंद्र Bhadbhada Bhopal, national institute of fashion technology Bhopal, Atal Bihari Vajpayee लोक प्रशासन संस्थान भोपाल, यातायात प्रशिक्षण संस्थान भोपाल, आपदा प्रबंध प्रबंधन संस्थान देश का पहला ये भोपाल, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान IIFM Bhopal, national techno technical research organise organisation Bharat Bhopal, राष्ट्रीय विधि संस्थान Bhopal, state institute of education management and training centre Bhopal, केंद्रीय कृषि अभियांत्रिकी संस्थान भोपाल, राज्य शिक्षण संस्थान भोपाल, उप पुलिस अधीक्षक यानी कि डीजीपी ट्रेनिंग हेतु राष्ट्रीय प्रशिक्षण संस्थान भोपाल है। कहाँ? भोपाल में ही देखने को मिलेगा।
फिर आप देखेंगे कि सेंटर क्या राज्य शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Bhopal, centre for research and industrial staff performance CRIPS ये भोपाल में ही। कहाँ? भोपाल में ही। High security security animal laboratory Bhopal, राष्ट्रीय तकनीकी प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान भोपाल, मध्य प्रदेश जल एवं भूमि प्रबंधन संस्थान Valmi Bhopal, Indian Institute of Science Education and Research संस्थान भोपाल में ही, जलवायु परिवर्तन ज्ञान प्रबंध संस्थान केंद्र Bhopal, Indian Institute of Information Technology and Management Bhopal I I I T M Bhopal, Atal Bihari Vajpayee राष्ट्रीय अभिशासन नगरीय प्रबंधन संस्थान Bhopal, Central Institute of Agriculture Engineering ये 1955 में भोपाल में, एकीकृत पुलिस संस्थान भोपाल में ही है। कहाँ है? भोपाल में ही देखने को। फिर आप देखेंगे भारतीय विदेश व्यापार संस्थान मानित विश्वविद्यालय ये भोपाल में ही। आप देख रहे हैं कि भोपाल ही भोपाल चल रहा है, सब भोपाल में ही देखने को मिलेंगे आपको। तो इसमें राष्ट्रीय यातायात प्रबंधन एवं शोध संस्था शोध संस्थान ये भोपाल में ही, भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान Bhopal, National Institute of Design Gwalior, Indian Institute of Information Technology and Management Gwalior, भारतीय पर्यटन एवं पर्यटन प्रबंधन संस्थान ग्वालियर, भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी प्रबंधन संस्थान ग्वालियर, मध्य प्रदेश भू राजस्व बंदोबस्त Patwari प्रशिक्षण संस्थान एक ग्वालियर में, राष्ट्रीय खरपतवार अनुसंधान केंद्र जबलपुर में, उष्णकटिबंधीय वन संस्थान जबलपुर में, बी आर अंबेडकर दूरसंचार प्रशिक्षण संस्थान जबलपुर में, मध्य प्रदेश वन अनुसंधान संस्थान जबलपुर में, एकलव्य तीरंदाजी अकादमी ए जबलपुर में, वन्यजीव फॉरेंसिक एवं स्वास्थ्य केंद्र जबलपुर में, अंतर्राष्ट्रीय मक्का व गेहूं अनुसंधान केंद्र जबलपुर में, महात्मा गांधी राज्य ग्रामीण विकास संस्थान जबलपुर में। क्या? जबलपुर में। तो ये भी याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय मक्का व गेहूं अनुसंधान केंद्र कहाँ? जबलपुर में। महात्मा गांधी महात्मा गांधी राज्य ग्रामीण विकास संस्थान जबलपुर में, रेडी रेडीमेड गारमेंट एंड एवं फैशन डिजाइन क्लस्टर जबलपुर में, नौ आरक्षक प्लाटून कमांडर प्रशिक्षण संस्थान जबलपुर में, राज्य विज्ञान शिक्षा संस्थान जबलपुर में, भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी अभिकल्पना विनिर्माण संस्थान जबलपुर में, डॉक्टर अंबेडकर राष्ट्रीय सामाजिक विज्ञान संस्थान महू इंदौर में, लेजर किरण ऊर्जा अनुसंधान केंद्र इंदौर में, पुलिस वायरलेस प्रशिक्षण महाविद्यालय इंदौर में, भारतीय प्रबंधन प्रबंधन संस्थान आईआईएम इंदौर में, राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र इंदौर में, आर्म्स एंड प्रैक्टिस सेंटर इंदौर में, Indian Institute of Technology IT IIT पार ए इंदौर में, मध्य प्रदेश का देशला मध्य प्रदेश का पहला वाइल्ड लाइफ अवेयरनेस सेंटर वन्यजीव जागरूकता केंद्र ए राला मंडल इंदौर में। कहाँ? राला मंडल इंदौर में। पहला नर्सिंग पीएचडी शोध केंद्र इंदौर में। कहाँ? इंदौर में। ये फिर आप देखें कि क्या देखेंगे कि वन की अनुसंधान ये छिंदवाड़ा में, मानव विकास संस्थान छिंदवाड़ा, प्रदेश का पहला जौन शोध जैन शोध दर्शन संस्थान छिंदवाड़ा में, ड्राइवर ड्राइवर ट्रेनिंग सेंटर सालीमेटा लिंगा गांव छिंदवाड़ा में, कहाँ? छिंदवाड़ा में। और संजय गांधी युवा नेतृत्व एवं ग्रामीण विकास प्रशिक्षण संस्थान पचमढ़ी में, थल सेना शिक्ष शैक्षणिक प्रशिक्षण कॉलेज केंद्र पचमढ़ी में, कहाँ? पचमढ़ी में। कपास अनुसंधान केंद्र ये आप देखें कपास अनुसंधान केंद्र खरगोन, वाहन कर्मचारी प्रशिक्षण प्रशिक्षण संस्थान रीवा, अपराध अनुसंधान प्रशिक्षण संस्थान Sagar, forensic science forensic science laboratory Sagar, भू उपग्रह दूरसंचार अन्वेषण केंद्र गुना, फुटवियर डिजाइन विकास संस्थान हरिपुर गुना, अंगूर अनुसंधान केंद्र रतलाम, कहाँ? रतलाम। रतलाम देखा है आपने? सेब के लिए रतलामी सेब। मध्य प्रदेश धान अनुसंधान केंद्र ये बड़वानी में देखने को मिलेगी, कहाँ? बड़वानी में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश गेहूं अनुसंधान केंद्र पवारखेड़ा होशंगाबाद में, तुलसी शोध संस्थान ये चित्रकूट में, राष्ट्रीय विद्युत राष्ट्रीय विद्युत प्रशिक्षण संस्थान ये शिवपुरी, दलहन अनुसंधान केंद्र अमलाहा सीहोर, कृषि का अंतर्राष्ट्रीय रिसर्च सेंटर सीहोर में, गन्ना अनुसंधान केंद्र बुरहानी बुहानी और नरसिंहपुर में, प्लास्टिक पार्क ग्राम तामोट रायसेन में, थल सेना का प्रशिक्षण कमांड उन्नीस सौ इक्यानवे में शामिल हुआ महू में, महिला एवं बाल विकास प्रशिक्षण संस्थान बैतूल में, अटल बिहारी वाजपेयी संस्कृति व कला केंद्र मुरैना में, ग्रामीण पंचायत प्रशिक्षण संस्थान अमरकंटक में, मत्स्य उद्योग प्रशिक्षण केंद्र नौगांव, ये कहाँ? नौगांव छतरपुर में, नौगांव छतरपुर में। तो ये छोटी बातें हैं लेकिन बड़ी बातें हैं, इन्हें याद रखिएगा। प्रमुख संगठन संस्थानों के कार्यालय और मुख्यालय देख लीजिए, क्योंकि इनसे भी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं। तो राज मध्य प्रदेश की राजकीय राजधानी, मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? भोपाल है। मध्य प्रदेश राज्य सचिवालय भोपाल है। मध्य प्रदेश राज्य निदेशालय भोपाल है। मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग भोपाल में ही। मध्य प्रदेश अनुसूचित जनजाति आयोग भोपाल में। मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग आयोग भोपाल में। मध्य प्रदेश राज्य अल्पसंख्यक आयोग भोपाल में। राज्य जैव विविधता बोर्ड भोपाल में। पर्यटन विकास बोर्ड भोपाल में ही। कहाँ? भोपाल में ही देखने को मिल जाएगा आपको। मध्य प्रदेश बीज एवं फार्म विकास निगम 1980 में इसकी स्थापना हुई थी भोपाल में। मध्य प्रदेश राज्य उद्योग निगम 1961 ये भोपाल में। मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम 1961 भोपाल में। मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम 1965 भोपाल में। मध्य प्रदेश वस्त्र उद्योग मंडल उन्नीस सौ बहत्तर में भोपाल में। मध्य प्रदेश माइनिंग कॉरपोरेशन भोपाल, कहाँ? भोपाल में। और आप देखेंगे और क्या है, मध्य प्रदेश माइनिंग कॉरपोरेशन ये भोपाल में।
Madhya Pradesh agro industries corporation ये भोपाल में है। मध्य प्रदेश खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड भोपाल में। मध्य प्रदेश हैंडलूम विश्व मध्य प्रदेश हैंडलूम निदेशालय उन्नीस सौ छिहत्तर में भोपाल में। मध्य प्रदेश निर्यात निगम भोपाल। मध्य प्रदेश हस्तशिल्प विकास निगम उन्नीस सौ इक्यासी भोपाल में। मध्य प्रदेश महिला वित्त विकास बोर्ड भोपाल में। मध्य प्रदेश राज्य समाज कल्याण बोर्ड भोपाल में। मध्य प्रदेश पिछड़ा वर्ग अल्पसंख्यक आयोग भोपाल में ही। मध्य प्रदेश गौपालन पशुपालन संवर्धन बोर्ड भोपाल में। मध्य प्रदेश राज्य खनिज निगम भोपाल। मध्य प्रदेश कृषि विपणन बोर्ड भोपाल। मध्य प्रदेश कृषि उद्योग विकास निगम ये भोपाल में ही आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? भोपाल में। मध्य प्रदेश लोकायुक्त कार्यालय ये भोपाल में ही देखने को मिलेगा, अधिकतर भोपाल ही देख रहे हैं। मध्य प्रदेश सूचना आयोग भोपाल में ही। मध्य प्रदेश चरम विकास निगम भोपाल में ही। Sport sports authority of India SAI का क्षेत्रीय कार्यालय गोरागांव भोपाल में। मध्य प्रदेश विदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड भोपाल में। मध्य प्रदेश राज्य योजना आयोग भोपाल में। मध्य प्रदेश ऊर्जा विकास निगम भोपाल में। ध्रुपद संगीत अकादमी भोपाल में। मध्य प्रदेश वक्फ बोर्ड भोपाल में। नरहोना नरहोना प्रशासनिक अकादमी भोपाल में। माटी कला बोर्ड भोपाल में। मध्य प्रदेश विज्ञान एवं औद्योगिक परिषद भोपाल में। मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग भोपाल में ही। मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग भोपाल में ही। मध्य प्रदेश उपभोक्ता आयोग भोपाल। मध्य प्रदेश सड़क निगम परिवहन भोपाल, ये निगम भोपाल। मध्य प्रदेश राज्य वन विकास लिमिटेड भोपाल और उद्यमिता विकास केंद्र भोपाल। मध्य प्रदेश राज्य बीज एवं फार्म विकास निगम लिमिटेड भोपाल। मध्य प्रदेश श्रम कल्याण मंडल भोपाल। मध्य प्रदेश मदरसा बोर्ड भोपाल। नर्मदा घाटी विकास प्राधिकरण भोपाल। मध्य प्रदेश राज्य भूमि विकास निगम भोपाल। व्यावसायिक परीक्षा मंडल Vyapam ये भोपाल में ही। Madhya Pradesh agro industries corporation Bhopal. Railway भर्ती बोर्ड भोपाल। ये जो भोपाल में जिनके संगठन मुख्यालय है ना, उनके बारे में बात हो गई है, उनके बारे में बात कर ली है हम लोगों ने। अब किसके बारे में बात करते हैं? अब बात करते हैं मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में। इंदौर में है MPPSC. मध्य प्रदेश वित्त निगम ये इंदौर में। मध्य प्रदेश वस्त्र उद्योग निगम 1970 में इसकी स्थापना हुई थी इंदौर में। मध्य प्रदेश राज्य भंडारण गृह निगम इंदौर में। राज्य मुद्रालय ये इंदौर में ही देखने को मिलेगा। कहाँ? इंदौर में ही देखने को आपको मिल जाएगा, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग। और फिर आप देखेंगे राज्य मुद्रा मुद्रणालय ये इंदौर में। मध्य प्रदेश की उच्च न्यायालय की खंडपीठ इंदौर ग्वालियर है और मुख्य पीठ इसकी हाईकोर्ट की कहाँ है? जबलपुर में। मध्य प्रदेश महालेखाकार कार्यालय ग्वालियर में। मध्य प्रदेश भू राजस्व न्यायालय एक ग्वालियर में और भू अभिलेख का कार्यालय एक ग्वालियर में आपको देखने को मिलेगा।
इस तरह से एक सामान्य परिचय आपका मध्यप्रदेश का हो जाता है और दो चार क्वेश्चन इससे आपके परीक्षाओं में पूछे जाएंगे, कम से कम बात कर रहा हूँ। और पढ़ लीजिए आप लोग, एक से दो बार रिवीजन करिएगा आप लोग और निकल जाइएगा, ठीक है। मुझे लगता है कि काफ़ी है मध्यप्रदेश का एक सामान्य परिचय। चलिए और कुछ बात करनी हो तो आप लोग बताइए, कोई सवाल हो, सुझाव हो तो वो भी आप लोग बता सकते हैं, उन पर भी विचार किया जाएगा।